स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आपका आठवीं कक्षा गणित के इस वीडियो लेक्चर में। इससे पहले वीडियो में हमने प्रश्न नंबर एक के इन सारे प्रश्नों के हल को देख लिया है। इस वीडियो में हम इसके आगे के जो प्रश्न हैं उनके हल को देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर दो से। प्रश्न नंबर दो क्या बोलता है, देखिए ध्यान से। एक बेलनाकार टैंक के आधार की परिधि एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर तथा ऊंचाई 30 सेंटीमीटर हो तो उसके वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो कैसे हल करेंगे देखिए। सबसे पहले तो आपको हल लिखना है, डैश, फिर उसके बाद दिया है लिखना है और फिर अल्पविराम लगाना है। ठीक है, फिर उसके बाद बेलनाकार टैंक की आधार की परिधि बराबर एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर तथा ऊंचाई बराबर 30 सेंटीमीटर। यदि आप ध्यान देंगे तो मैंने यहाँ पर परिधि के लिए कोई संकेत इस्तेमाल नहीं किया है और ना ही ऊंचाई के लिए एच वाला जो संकेत है उसको इस्तेमाल किया है, क्योंकि यहाँ पर हमें फॉर्मूला यूज नहीं करना है, हमें फॉर्मूला शब्दों वाला इस्तेमाल करना है। ठीक है, देखो यहाँ पर जो सूत्र है वो सांकेतिक रूप में ना लिखकर शाब्दिक रूप में हमें लिखना होगा। कैसे लिखेंगे उसको देखिए। अतः टैंक की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर आधार की परिधि, आधार की परिधि गुना ऊंचाई। जब हम फॉर्मूला निकाल रहे थे, फॉर्मूला बना रहे थे, तो ये वाला जो फॉर्मूला है वो सबसे पहले हमने लिखा था, आधार की परिधि गुणित ऊंचाई बराबर वक्र पृष्ठ। उसके बाद आधार की परिधि को हमने संकेत रूप में लिखा था, ऊंचाई को भी संकेत रूप में लिखा था, तब जाके हमें ये वाला फॉर्मूला प्राप्त हुआ था two pi r dot H वाला। ठीक है, वक्र पृष्ठ का जो ये वाला फॉर्मूला है, यहाँ पर इतने का जो मान है वो क्या है, वो जो है कि आधार की परिधि है और ये वाला क्या है, ऊंचाई है। तो इस प्रश्न में, पर्टिकुलर इस प्रश्न में हमें जो सूत्र है उसको शाब्दिक रूप में लिखना है, क्योंकि यहाँ पर सीधा-सीधा आधार की परिधि का वैल्यू दिया है और ऊंचाई का मान भी दिया है। यहाँ पर हमें सांकेतिक रूप में लिखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, तो हम यहाँ पर नहीं लिखेंगे। ठीक है, तो इतना करने के बाद हमें करना क्या है, आधार की परिधि का जो मान दिया है उसको लिख लेना है। 176 सेंटीमीटर है और ऊंचाई जो है कि 30 सेंटीमीटर है। अब इसके बाद यहाँ पर गुना करेंगे तो हमें वैल्यू मिल जाएगा। कैसे करेंगे देखो, इस जीरो को थोड़ी देर के लिए इग्नोर कर दो, है ना। तीन छक्के अट्ठारह, हाथ में आया एक, तीन सत्ते इक्कीस, इक्कीस और एक बाईस, हाथ में आया दो, तीन एकम तीन, तीन और दो पाँच, और ये वाला जीरो को यहाँ पर लिख देना है। ठीक है, अब देखो ये वाला सेंटीमीटर में है, ये भी सेंटीमीटर में है, दोनों गुना होंगे तो क्या हो जाएगा, वर्ग सेंटीमीटर। तो इस तरीके से हमें टैंक की वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल का मान प्राप्त होगा। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर तीन को देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन बोलता है, एक बेलन का आयतन 44 घन सेंटीमीटर तथा त्रिज्या 2 सेंटीमीटर है, उसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो ये कैसे बनेगा चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो ये नंबर डालना है, फिर उसके बाद हल, फिर उसके बाद डैश, फिर उसके बाद दिया है और फिर अल्पविराम। ठीक है, यहाँ पर जो जानकारी दिया गया है उसको हम लिख लेते हैं। बेलन की आयतन, बेलन की आयतन, आयतन का सूत्र क्या होता है भाई, pi r square dot H, जहां पर आर क्या है, त्रिज्या है, और एच क्या है, ऊंचाई है। ठीक है, बराबर चवालीस सेंटीमीटर की घात तीन। घन सेंटीमीटर का मतलब क्या होता है, सेंटीमीटर की घात तीन। अब यहाँ पर हमने डायरेक्टली इस्तेमाल कर दिया है संकेत को pi r square dot H. तो यहाँ पर हम बता देते हैं जहां आर बराबर त्रिज्या और एच बराबर ऊंचाई।
इसके बाद क्या करना है, हमें ये जो दूसरा मान दिया है उसको भी लिखना है, ठीक है। तथा त्रिज्या, अब त्रिज्या तो स्मॉल are है तो उसको अंदर में लिखना पड़ेगा, त्रिज्या आर बराबर दो सेंटीमीटर। अब देखो हमें यहाँ पर ज्ञात क्या करना है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, ठीक है। और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है उसको देखिए। संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है टू पाई आर कोष्टक में आर धन एच, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हम संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल तभी ज्ञात कर सकते हैं जब हमें आर और एच के वैल्यू प्राप्त हो। यहाँ पर हमें आर का मान पता है लेकिन एच का मान नहीं पता, ठीक है। तो इस प्रश्न में हमें एच का मान प्राप्त करना पड़ेगा। एच का मान कैसे मिलेगा उसको यहाँ पर देखिए, ठीक है। इसको मैं ऊपर कर देता हूँ। यहाँ पर ध्यान दो आयतन का सूत्र में, आयतन का सूत्र में क्या है, pi r square dot H बराबर चवालीस घन सेंटीमीटर। तो इसी फॉर्मूला से हमें जो है कि एच का मान मिलेगा। तो चलिए प्राप्त करते हैं। चूंकि बेलन की आयतन, बेलन की आयतन बराबर pi r square dot H बराबर चवालीस सेंटीमीटर की घात तीन, pi r square dot H बराबर चवालीस। एक बार आपको ऐसे लिखना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो संकेत हैं जिनके जिनके वैल्यू आपको पता है उनके मान यहाँ पर रखते जाइए, ठीक है। पाई का मान होता है बाईस बटा सात, पाई का मान कितना रखना है अपन को, बाईस बटे सात रखना है। फिर उसके बाद आर का वैल्यू यहाँ पर जो दिया है उसको रख देते हैं दो की घात दो, और एच का मान अपन को प्राप्त करना है। अब बाईस बटे सात, दो की घात दो का मान है चार, और ये हो गया एच, ये हो गया चवालीस।
अब देखिए इसको हम और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। 22 और 4 का गुना होगा तो ये हो जाएगा अट्ठासी, बटे में कितना है 7 और बगल में कितना है एच और बराबर के बाद है चवालीस। अब हमें यहाँ पर किसके वैल्यू चाहिए, हमें एच के वैल्यू चाहिए। तो ये जो अट्ठासी है बटे में सात है, इसको दूसरे साइड में भेजना पड़ेगा, ठीक है। तो एच को यहीं रहने देते हैं, चवालीस अपने जगह में है, ये जो है कि दूसरे साइड में जाएगा। अब देखो अट्ठासी बटे सात एच के साथ क्या हो रहा है, गुना हो रहा है, तो दूसरे साइड में जाएगा तो क्या करेगा, भाग करेगा, ठीक है। अपन भाग के जगह क्या बोलते हैं, ये जो अट्ठासी बटा सात है ये क्या हो जाएगा, दूसरे साइड में जाएगा तो तिर्यक गुना करेगा। तिर्यक गुना करेगा तो कैसे करेगा, ये जो सात है ये ऊपर चले जाएगा और अट्ठासी क्या होगा, नीचे में आ जाएगा, इस तरीके से। ओके, अब यहाँ पर इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। चवालीस एकम चवालीस, चवालीस दूनी अट्ठासी, तो एच का वैल्यू अपन को मिल रहा है सेवन बाई टू। कितना मिल रहा है, सेवन बाई टू, और ये किसमें है, सेंटीमीटर में है। आप चाहो तो इसको तीन दशमलव पाँच भी लिख सकते हो, लेकिन नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। इसी वैल्यू को क्या करना है, हमें संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल के जो फॉर्मूला है उसमें रखना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे आगे देखिए। हमें यहाँ पर ऊंचाई का मान मिल चुका है तो हम संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए अतः बेलन की बेलन की संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर two pi R R plus H. यहाँ पर वैल्यू रखेंगे, ठीक है। इससे पहले कि मैं वैल्यू रखूं, क्यों ना मैं इसको थोड़ा सा ऊपर कर देता हूं, ठीक है। ऐसे दो का मान दो ही रहेगा, पाई का मान बाईस बटा सात रखना है, आर का मान दो, यहाँ पर भी दो, एच का मान सात बटे दो, इस तरीके से। अब दो और बाईस का गुना करोगे चवालीस, चवालीस दूनी अट्ठासी बटे सात। कोष्टक के अंदर में क्या होगा उसको देखिए, दो धन सात बटे दो को जब जोड़ेंगे, है ना, तो ये आपका हो जाएगा, दोनों के हर में दो आ जाएगा, इस दो का गुना इसके साथ होगा तो दो दूनी चार, सात के बटे में पहले से दो है इसलिए सात के साथ किसी का भी गुना नहीं होगा, तो ये सात ऐसे।
यहाँ पर क्या हुआ है उसको अच्छे से समझ लो। दो धन सात बटे दो को यदि हमें जोड़ना है, ठीक है, यदि इन दोनों को जोड़ना है तो दोनों का हर बराबर होना चाहिए। तो यदि मुझे इसके हर को दो के बराबर करना है तो क्या करना होगा, इसके हर में दो का गुना करना पड़ेगा, और यदि हर में दो का गुना करूंगा तो अंश में भी दो का गुना करना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, दो दूनी चार, ठीक है, और इसके बटे में दो आ गया है और इसके बटे में भी दो है, तो दो और दो को कॉमन यहाँ पर लिखना है, और यहाँ पर सात में कोई चेंजेस नहीं किए, इसलिए यहाँ पर सात में कोई चेंजेस नहीं किए, ठीक है। देखो यार, ये जो फंडा है ना, ये कक्षा सातवीं का फंडा है और इसको कक्षा सातवीं वाले वीडियो में आप अच्छे से सीख सकते हो। तो यदि आपको परिमेय संख्याओं का जोड़ना घटाना नहीं आता है तो या तो कक्षा सातवीं में देखो या तो कक्षा आठवीं के लास्ट लास्ट में इसको फिर से लाया गया है, तो इसको आप फिर से आठवीं कक्षा में भी समझोगे, है ना। तो ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। आगे देखते हैं क्या होगा। अट्ठासी बटे सात, सात चार ग्यारह बटे दो, ठीक। अब ये दो और ये अट्ठासी ये आपस में कट जाएंगे, ओके। दो एकम दो, दो चवालीस हम, उसके बाद ग्यारह का गुना चवालीस के साथ करेंगे, ठीक है। तो ग्यारह चवालीस हम चार, हाथ में आया चार, ग्यारह चवालीस हम चार, फिर उसके बाद चार को करेंगे तो ये हो जाएगा आपका चार सौ चौरासी बटे सात। और चार सौ चौरासी को जब हम सात से भाग देंगे तो अपन को कितना मिलेगा, सात छक्के बयालीस। चलो देखो, ये फोर एट फोर है, सात से भाग देंगे तो सात छक्के बयालीस, उसके बाद यहाँ पर छः आ जाएगा, ये चार, सात अट्ठे छप्पन, सात निया तिरसठ, ठीक है। फिर उसके बाद एक दशमलव लगाएंगे, सात एकम सात, फिर उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा तीन, फिर शून्य, सात इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, फिर दो आ जाएगा, ठीक है। ये दशमलव लगा हुआ है, सात दूनी चौदह, ऐसे। तो यहाँ पर अपन को वैल्यू मिलेगा six nine point one four two, ठीक है। तो ये आपका वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस तरीके से इस प्रश्न का आंसर कंप्लीट होता है। देखो क्या है ना, वीडियो को थोड़ा सा पीछे ले जाओ और लाइन से देखो और चीज़ों को नोट करते जाओ, तो आपको इसके सॉल्यूशन अच्छे से और समझ आएगा, ठीक है।
चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार क्या बोलता है, चौदह मीटर व्यास की पच्चीस मीटर गहरे कुएँ को खोदने पर कितने घन मीटर मिट्टी निकलेगी। पहला प्रश्न हो गया। दूसरा क्या बोलता है इसी में, इस कुएँ को अंदर की ओर से प्लास्टर करवाने में तीन रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से कितना खर्च आएगा। देखो इस प्रश्न को व्यवहारिक प्रश्न कहा जा सकता है क्योंकि यहाँ पर आपको क्या ज्ञात करना है डायरेक्टली नहीं बताया है, ठीक है। क्या बोलता है, मिट्टी कितना निकालोगे। अब यार हमने मिट्टी निकालने वाला फॉर्मूला तो देखा नहीं है, ठीक है, या फिर खर्चा निकालने वाला फॉर्मूला नहीं देखा है। हमने अभी तक जो फॉर्मूला इस पाठ में देखा है वो क्या देखा है, बेलन का आयतन का सूत्र देखा है, ठीक है, और वक्र पृष्ठ का सूत्र देखा है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र देखा है। यहाँ पर मिट्टी खोद के निकालने वाला सूत्र नहीं देखा है। तो ये बोल क्या रहा है उसको अच्छे से समझो। यहाँ पर चित्र में देखो, यदि ये आपका धरती का सतह है, ठीक है, धरती का सतह, यहाँ पर ये कुआँ खोदा गया है और ये कुआँ कैसा है, बेलनाकार है, क्योंकि जो पाठ हम पढ़ रहे हैं वो बेलन से संबंधित है, ठीक है। और गणित में आदर्श बहुत ज़्यादा होते हैं, ऐसा मत समझना कि ये कुआँ जो है कि ऐसे खड्डा फड्डा वाला कुआँ है, ठीक है, ऐसा मत समझना, ठीक है। ये एक आदर्श बेलनाकार कुआँ है, समझ आ रहा है। इसका जो धरातल है वो जो है कि आपका वृत्ताकार है, इसका जो ऊपर का भाग है वो भी वृत्ताकार है, और ये सब तरफ से एकदम चिकना सपाट एक बेलनाकार कुआँ खोदा गया है। अब ध्यान से समझिए कि यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक जो भी मिट्टी यहाँ पर होगी, जो भी मिट्टी यहाँ पर होगी उसी को बाहर निकालोगे, और वो मिट्टी का मात्रा कितना हो सकता है, जितना कि इस बेलन का आयतन है। क्या बोल रहा हूं समझो। ये जो आपका कुआँ का साइज है, इसी साइज के अंदर से आप जो है कि मिट्टी को क्या करोगे, बाहर निकालोगे, ठीक है। अब ये जो मिट्टी की मात्रा है वो किसके बराबर होगा, जितना बेलन का आयतन है। मतलब कि जो हम मिट्टी खोद के निकालेंगे वो कुएँ के आयतन के बराबर होगा, कुएँ के आयतन के बराबर होगा। इसका मतलब हमें आयतन ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, आयतन ज्ञात करना है। अब दूसरा प्रश्न में क्या बोलता है, इस कुएँ को अंदर की ओर से प्लास्टर करवाना है, इस कुएँ को अंदर की ओर से प्लास्टर करवाना है। अब अपना लॉजिक लगाइए कि आप प्लास्टर कौन से एरिया में करवाओगे।
ये जो ऊपर का एरिया है जो कि इसका ढक्कन है, यहाँ पर तो प्लास्टर आप करवाओगे नहीं क्योंकि यहीं से तो पानी को बाहर निकालना है, ठीक है। यदि हम नीचे के एरिया में प्लास्टर करवा देते हैं तो पानी आएगा कहाँ से, है ना, क्योंकि इस कुएं में पानी कहाँ से आता है, धरती के अंदर से जो पानी रिझे रहता है और यहाँ पर स्टोर रहता है, वही पानी जो है कि ऊपर आता है। अब ये ऊपर कब आएगा, जब ये वाला एरिया ओपन रहेगा, ये वाला एरिया में मतलब प्लास्टर नहीं करवाएंगे तभी तो यहाँ पर पानी ऊपर आएगा, ठीक है। तो ये वाला एरिया में हम प्लास्टर नहीं करवा रहे हैं, ऊपर के एरिया में प्लास्टर नहीं करवा रहे हैं, तो प्लास्टर कहाँ पर होगा, प्लास्टर होगा इसका जो वक्र पृष्ठ होता है ना, चारों ओर का जो, जो दीवार है कुएं में, चारों ओर का जो दीवार है, जो कि हम बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, बेलन का वक्र पृष्ठ। तो उस वक्र पृष्ठ में हमें प्लास्टर करवाना है। इसका मतलब दूसरा चीज हमें क्या ज्ञात करना है, इस कुएं का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो हमें इस प्रश्न में दो चीज ज्ञात करना है, एक तो आयतन ज्ञात करना है और दूसरा वक्र पृष्ठ ज्ञात करना है, ठीक है। तो चलिए इसको हल करते हैं, ठीक है। चौथा हल डैश दिया है, बेलनाकार, बेलनाकार कुएं की व्यास, व्यास को हमको किससे दर्शाना है, टू are से, क्योंकि जो भी सूत्र होते हैं उसमें व्यास डायरेक्टली नहीं आते, त्रिज्या आता है, ठीक है। इसलिए हम व्यास को टू are के द्वारा दर्शाएंगे और तुरंत त्रिज्या का मान को भी ज्ञात करेंगे। तो व्यास टू are बराबर चौदह मीटर, इसलिए त्रिज्या आर बराबर व्यास बटे दो बराबर चौदह बटे दो बराबर सात मीटर तथा गहराई एच बराबर पच्चीस मीटर। अब देखो, दूसरे जो प्रश्न होते थे उसमें हमको ऊंचाई देते थे, ठीक है, और उसको हम एच के द्वारा दर्शाते थे। मैंने यहाँ पर गहराई को भी एच के द्वारा दर्शा दिया। ऐसा क्यों? क्योंकि ये कुआं है इसलिए यहाँ पर गहराई बोल रहे हैं, ठीक है। यदि हम सिंपली एक बेलन लेते हैं तो इसी गहराई को हम क्या बोल देते हैं, ऊंचाई बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर गहराई बोलो या ऊंचाई बोलो, दोनों का मतलब सेम होता है, इसलिए मैंने यहाँ पर एच का इस्तेमाल किया है, ठीक है।
अब हमें क्या ज्ञात करना है, कुएं की खुदाई में कितना मिट्टी निकला है, ठीक है। तो अब कुएं की खुदाई में खुदाई में निकली मिट्टी। अब देखो अभी हमने डिस्कस किया कि कितना मिट्टी निकल सकता है, जितना कुएं का आयतन होगा उतना ही मिट्टी निकल सकता है। तो निकली मिट्टी बराबर कुएं का आयतन, कुएं का आयतन, ठीक है। तो इसको इस तरीके से आपको लिखना है, कुएं का आयतन। अब कुआं कैसा है, बेलनाकार है, इसलिए आयतन क्या होगा, pi R square dot H, ठीक है। बेलन के आयतन का सूत्र को यहाँ पर आपको लिखना है, pi R square dot H. अब यहाँ पर हमें क्या करना है, वैल्यू को रखते जाना है। पाई का मान रखना है बाईस बटे सात, आर का मान कितना रखना है भाई, जितना आपने यहाँ पर ज्ञात किया है सात, और यहाँ पर घात में दो है तो यहाँ पर दो हो जाएगा, ठीक है। और ऊंचाई का मान कितना है, पच्चीस। अब इसको ऊंचाई बोलो या गहराई बोलो, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है, है ना। तो ऊंचाई का मान यहाँ पर रख देंगे। अब इस, अब इसको आगे हम सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व होगा उसको देखिए। बाईस और ये जो सात की घात दो है इसको मैं लिख लेता हूँ सात गुनी सात, और फिर ये आपका पच्चीस, और बटे में क्या है यहाँ पर सात है। अब देखो ये वाला सात और ये वाला सात क्या होगा, कट जाएगा। अब ये जो बाकी बच गए इसको अपन को गुना करना है, तो बारी बारी से गुना करते हैं। बाईस और सात को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, सात दूनी चौदह का चार, हाथ में आया एक, सात दूनी चौदह और एक पंद्रह, ठीक है। और इसके साथ पच्चीस का गुना होना है, तो पच्चीस चौक सौ, हाथ में आया दस, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस और दस एक सौ पैंतीस का पाँच, हाथ में आया तेरह, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस और तेरह अड़तीस, तो इतना हो गया। अब देखो यदि आपको डायरेक्टली गुना करने नहीं आता है तो जिस तरीके से अपन बचपन से करते आ रहे हैं उस तरीके से कर लो, ठीक है। पाँच चौक बीस, हाथ में आया दो, पाँच एम पच्चीस, पच्चीस दो सत्ताईस, हाथ में आया दो, पाँच एम पाँच दो सात, दो चौक आठ, दो पंचे दस, हाथ में आया एक, दो एकम दो और एक तीन, शून्य, सात आठ पंद्रह, हाथ में आया एक, सात और एक आठ, हाथ में आया कुछ नहीं, ठीक है, यहाँ पर कुछ नहीं आएगा, फिर उसके बाद ये तीन। तो इस तरीके से गुना करके भी हम लिख सकते हैं। तो ये अपन को मिल रहा है। अब देखो ये क्या है, आयतन है, और आयतन की इकाई क्या होती है, घन होती है, घन इकाई। अब इकाई क्या है यहाँ पर, मीटर, ठीक है, तो घन मीटर। तो कुआँ को जब खोदोगे तो 3850 घन मीटर मिट्टी बाहर निकलेगा। अब मिट्टी का हिसाब तो हो गया, अब हमें करना है प्लास्टर का हिसाब, ठीक है, करने का जो खर्च है वो, तो ये दो स्टेप में बनेंगे, ठीक है। पहला स्टेप तो ये कि प्लास्टर करने का जो क्षेत्रफल है, है ना, उसको ज्ञात करना पड़ेगा और उसके बाद खर्च निकलेगा, ठीक है। और अभी हमने डिस्कस किया कि हम कुएँ के कौन से एरिया में प्लास्टर करेंगे भाई, है ना। देखो कुआँ कैसा है, बेलनाकार है, है ना। अब इधर से तो अपन को पानी निकालना है और इधर से पानी क्या होगा, ऊपर चढ़ेगा, है ना। धरती के नीचे का जो पानी है, नीचे के जो एरिया है ऊपर चढ़ेगा, नीचे से ऊपर चढ़ेगा और ऊपर से निकलेगा। तो ये जो दो एरिया है यहाँ पर हम प्लास्टर कर नहीं सकते। कौन से एरिया में प्लास्टर करेंगे, ये जो आपका वक्र पृष्ठ वाला एरिया है, है ना, इसमें हम जो है कि प्लास्टर करेंगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा, फिलहाल ये जो कुआँ है उसका वक्र पृष्ठ को ज्ञात करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए वक्र पृष्ठ ज्ञात करते हैं। अब कुएँ का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर, कुआँ कैसा है, बेलनाकार है, ठीक है। तो यहाँ पर वक्र पृष्ठ ज्ञात करोगे तो कौन से सूत्र से ज्ञात करोगे, वक्र पृष्ठ के सूत्र से ज्ञात करोगे, ठीक है। Two pi R dot H, बेलन के वक्र पृष्ठ का सूत्र है ये, है ना। अब इसमें हम क्या करेंगे, वैल्यू रखेंगे, दो पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान सात, यहाँ पर सात मीटर त्रिज्या है, है ना, और ऊंचाई पच्चीस मीटर, ठीक है। सात और सात कट जाएगा, बाईस और दो, बाईस और दो का गुना होगा तो कितना हो जाएगा, चवालीस, और इसके साथ अपन को गुना करना है पच्चीस का, तो पच्चीस चौक सौ, हाथ में आया दस, पच्चीस चौक सौ, सौ और दस एक सौ दस, तो ये हो गया। और ये क्या है भैया, वर्ग मीटर। देखो अब हमें यहाँ पर वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल मिल गया है, तो हमें प्लास्टर का जो खर्च है वो भी पता चल जाएगा। कैसे चलेगा उसको देखिए। अतः प्लास्टर करने पर खर्च बराबर कुल क्षेत्रफल कुल क्षेत्रफल जिस पर जिस पर प्लास्टर की जाए गुना प्रति वर्ग मीटर, प्रति वर्ग मीटर खर्च। ठीक है, प्रति वर्ग मीटर जो खर्च है उसका गुना कुल क्षेत्रफल जिस पर प्लास्टर की जाए के साथ गुना करेंगे तो हमें प्लास्टर करने पर जितना खर्च है वो मिल जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर कुल क्षेत्र है 1100 वर्ग मीटर और प्रति वर्ग मीटर यहाँ पर तीन रुपए खर्च होने हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं तीन लिख देता हूँ और जब हम इसको गुना करेंगे तो हमें मिलेगा तैंतीस सौ रुपए। ठीक है, तैंतीस सौ रुपए यहाँ पर खर्च होंगे। तो इस तरीके से हमें दो आंसर मिल रहे हैं, एक आंसर जो ये खर्च हमको पूछा था वो, और दूसरा आंसर है यहाँ पर जो मिट्टी निकालनी थी वो। तो दोनों आपके आंसर है। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर आंसर लिख देना। और ये जो आपने वक्र पृष्ठ ज्ञात किया ये आंसर नहीं है। ठीक है, ये एक बीच का पद है जिसके द्वारा आंसर प्राप्त होने हैं। तो जो चीजें आपको प्रश्न में डायरेक्टली पूछा जाता है वो आपका आंसर होता है। ठीक है, जैसे आपको कितना मिट्टी निकालना है ये पूछ रहा है, तो जो आपने बता रहे हो कि इतना मिट्टी निकालना है तो ये एक आंसर हो गया। और दूसरा ये कि कितना खर्च होगा, तो यहाँ पर जो हम बता रहे हैं कि इतना रुपए खर्च होगा तो ये उसका आंसर होता है। ठीक है, तो होप सो ये वाला जो प्रश्न है आपको समझ आया होगा। यदि नहीं आया होगा तो एक बार और ध्यान से देखो, इसको जरूर समझ आएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट नंबर के प्रश्न को देखते हैं। चलिए देखिए पांचों नंबर का प्रश्न बड़ा ही सिंपल प्रश्न है। ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं। पांचवा हल दिया है, बेलन की आधार की परिधि, आधार की परिधि बराबर छः मीटर तथा बेलन की ऊंचाई बराबर चवालीस मीटर। अतः बेलन की वक्र पृष्ठ, बेलन की वक्र पृष्ठ बराबर आधार की परिधि गुणित ऊंचाई। ठीक है, ऐसा वाला प्रश्न हम एक और सॉल्व कर चुके हैं, इसलिए यहाँ पर ये ज़्यादा कठिन नहीं होना चाहिए। ठीक है, आधार की परिधि और ऊंचाई को यदि आप गुना कर देते हो ना तो आपको वक्र पृष्ठ डायरेक्टली मिल जाता है। इसलिए यहाँ पर आपको जो सूत्र रूप है, सांकेतिक वाला सूत्र है, है ना, उसको लिखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट शाब्दिक रूप में सूत्र को लिखना है। ठीक है, और जो वैल्यू यहाँ पर दिया है ना उसको रखना है और मान को ज्ञात कर लेना है। आधार की परिधि दिया है छः मीटर, ठीक है, और ऊंचाई दिया है चवालीस, रखो और इसको गुना करके डायरेक्टली वैल्यू को प्राप्त कर लो। छः चौक चौबीस, हाथ में आया दो, छः चौक चौबीस, चौबीस और दो छब्बीस। तो ये क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, वर्ग में होता है, है ना। क्षेत्रफल का इकाई किसमें होता है, वर्ग में होता है, इसलिए दो सौ चौसठ वर्ग मीटर ऐसा, और ये आंसर यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। चलिए देखिए प्रश्न नंबर छह। प्रश्न नंबर छह क्या बोलता है, एक बेलन के वक्राकार भाग का क्षेत्रफल, वक्राकार भाग का क्षेत्रफल मतलब वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, ठीक है, वक्राकार भाग का क्षेत्रफल मतलब वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल का मान यहाँ पर दिया है एक हजार पाई वर्ग सेंटीमीटर और उसका व्यास 20 सेंटीमीटर। उस बेलन की ऊंचाई कितनी होगी? यहाँ पर हमें बेलन की ऊंचाई पूछी जा रही है। ठीक है, कैसे हल होगा उसको देखिए। छह हल दिया है बेलन की वक्राकार भाग, वक्राकार भाग का क्षेत्रफल, वक्राकार भाग मतलब वक्र पृष्ठ, ठीक है, और उसको संकेतिक रूप में लिखे तो उसका मान क्या होता है, two pi r dot h बराबर एक हजार पाई वर्ग सेंटीमीटर, ये अपन को दिया हुआ है, ठीक है। अब तथा व्यास, व्यास मतलब टू आर, ठीक है, टू आर बराबर दिया है बीस सेंटीमीटर, ठीक है। अब देखो यार, यहाँ पर एच का मान क्या है, एच क्या है, आर क्या है, है ना। अब देखो यार, यहाँ पर जो एच और आर है वो क्या है अपन को बताना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं जहाँ आर बराबर त्रिज्या, एच बराबर ऊंचाई, ठीक है। तो इस तरीके से अपन को बताना है। वैसे यदि हम ये नहीं बताते हैं तो भी चलता है, क्योंकि इस पार्ट से रिलेटेड ये जो संकेत है उनका मान आर बराबर त्रिज्या होता है और एच बराबर ऊंचाई होता है, इसलिए अलग से आपको बताने की जरूरत नहीं है। लेकिन यदि आप बताते हो तो आपका जो सॉल्यूशन है वो ज़्यादा सरल हो जाता है, ज़्यादा सही हो जाता है, ठीक है। इसलिए आपको ये बताना चाहिए कि आप जो संकेत इस्तेमाल कर रहे हो वो क्या है। यदि यहाँ पर देखो व्यास बराबर टू आर है तो अपन को त्रिज्या का मान बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन ऊंचाई अलग से कहीं पर यूज नहीं हो रहा है तो अपन को ऊंचाई का जो संकेत है उसको बताने की जरूरत है, ठीक है। तो इस चीज को समझिए कि जो भी आप संकेत इस्तेमाल कर रहे हो और वो यदि वो डायरेक्टली स्पष्ट नहीं हो रहा है, जैसे यहाँ पर आपका स्पष्ट हो जाएगा यार कि व्यास बराबर टू आर है, है ना, लेकिन यहाँ पर कैसे स्पष्ट करोगे कि एच बराबर क्या है, आर के बराबर क्या है, है ना, तो वहां पर आपको बताने की जरूरत होती है, ठीक है। तो ये बता देंगे। उसके बाद अब चूंकि two pi r dot h बराबर एक हजार पाई, अब इसको हम डायरेक्टली कैसे लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर मैं कोष्टक में पहले ही बता दिया हूँ कि वक्राकार भाग का क्षेत्रफल कोष्टक में टू पाई आर एच मतलब कि वक्राकार भाग का क्षेत्रफल संकेतिक रूप में two pi r dot h है और इसका मान एक हज़ार पाई है, ऐसा हम बता चुके हैं। इसलिए यहाँ पर हम डायरेक्टली इसको लिख सकते हैं, ठीक है। तो two pi r dot h ये क्या है, वक्राकार भाग का क्षेत्रफल है और इसका मान एक हज़ार पाई है, ठीक है। यहाँ पर हमें आर का मान अलग से ज्ञात करने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है, यहाँ पर देखना, टू और आर को हम साथ में ऐसे रखते हैं, ठीक है, और ये जो पाई है इसको हम दूसरे साइड में भेज देंगे, तो क्या हो जाएगा, एक हजार पाई के बटे में ये वाला जो पाई है वो चले जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर टू आर का मान 20 सेंटीमीटर है, यहाँ पर दिख रहा है, तो उस वैल्यू को यहाँ पर हम रखेंगे 20, टू आर का मान क्या रखेंगे, 20 रखेंगे, और ये जो गुना एच है उसको अलग से रखेंगे। पाई और पाई यहाँ पर कट जाएगा और यहाँ पर रह जाएगा एक हजार, ठीक है। अब हमें यहाँ पर h का मान ज्ञात करना है तो h को अकेला रहने देते हैं, 20 को हम दूसरे साइड में भेजेंगे तो वो क्या हो जाएगा, एक हजार के बटे में चले जाएगा इस तरीके से, ठीक है। अब 20 एकम 20, 20 पंचे सौ, बीस शून्यम शून्य, ठीक है। अब देखो <laughs> इसको ऐसे काट सकते हैं ना, ये जीरो और ये जीरो को काट दो, 20 मतलब दो पंचे दस, दो शून्य शून्य, ऐसे। तो एच का मान मिल रहा है 50 सेंटीमीटर। एच क्या है भैया, ऊंचाई है, ठीक है। यदि आप इसको और ज़्यादा अच्छे तरीके से लिखना चाहते हो तो कैसे लिखना है, अतः ऊंचाई एच बराबर 50 सेंटीमीटर। तो इस तरीके से इसको लिखना है। और ये तो इस प्रश्न के साथ ये वाला जो प्रश्नावली है वो कंप्लीट होता है और साथ ही ये वाला पार्ट भी कंप्लीट होता है। होप सो अभी तक के वीडियो से आप लोगों को कुछ न कुछ सीखने जरूर मिला होगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट में, तब तक चैनल के साथ बने रहिए। चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बेस्ट ऑफ लक, पढ़ाई कीजिए। Thank you.